स्वामी जी माराज के चर्णों में हम पूरे भारत की ओर से मनीपूर की ओर से नमन करते हैं मनीपूर भारत माता के मुकुट की मनी है भगवान श्री कृष्ण का बड़ा गहरा नाता मनीपूर से रहा है जैसा शद्दे स्वामी जी माराज ने पूरे विश्यों में पूरे देश में योग की अलग जगाई है नोर्थिस्ट जिसको ये माना जाता था कि लोगों से संपर्क कम हो पाता है भारत स्वा अभिमान ने नोर्थिस्ट के भी हर जिले में हर तहसील में योग की एक क्रांती पैदा की है योग की गंगा वहां तक पहुचाई है हमारे साथ में यहाँ पर मनीपुर में जिन्होंने तनमन धन से सेवा के कारे को आगे बढ़ाया है ऐसे हमारे भाई विनोच जी हाँ पर है एक बार भाई विनोच जी के लिए जोड़दार करतल धावनी और उसके साथ-साथ हमारे भाई हिलेरी जी जो वैसे इसाई संपरदाय से है लेकिन योग में भारतिय संस्कृती में इनकी अनन्यास्था है इनका भी हम अभीनिंदन करत और इसके साथ साथ भाई काली जी है जो विगत 3-4 वर्षों से मनीपूर में अपनी सेवाएं दे रहे हैं बहन नीली माजी बहनों के मध्य में बहुत सुंदर सेवाएं दे रही हैं और मनीपूर में जो हमारी भारत की सबसे प्रसिद्ध मुक्यबाज बहन है वर्ल्ड इस रूप से कई कक्षाएं चलती हैं मैं एक बार चाहूंगा बहन नीली माजी उस बहन उन बहनों को खड़ा करें जो अलग से कक्षा लगा रही है मनीपूर में महिलाओं की जो स्पेशल कक्षा लगती है यह हमारी बहन सवीता जी बहुत सुंदर कक्षाएं अलग-अलग सिर्फ महिलाओं की कक्षा लगा रही है और मनीपूर में जब हमारा जाना हुआ तो हमने देखा जहां पूरे देश में खेल के लिए स्टेडियम की बैडमिंटन के कोट की खेलों के प्रती बहुत जाग रुकता नहीं है पूरे भारत की तुलना में मनीपूर में खेलों के प्रती बहुत बड़ी जाग रुकता है जगें जगें स्टेडियम बने वे हैं जगें जगें खेलने के बैडमिंटन के दूसरे खेलों के कोट बने वे हैं आगे हमारे साथ हमारे भाई राजिंदर जी हैं डोक्टर राजिंदर जी जो पूरे तन्मन धन से मनिपूर में सेव निब वाई दे रहे हैं। इसके साथ मनी-पूर में यूआ परभारी के रूप में भाई भाई सगोई जी सगोष जीसगोष जी परमेश्वर जी यहां पर है। जो यूआओं के मध्य में जागरुपता का पाद रहे हैं और युवाओं को लेकर बड़ी-बड़ी योजनाई इन्होंने सोची है भारत सौबिमान के मध्धम से वो सारी योजनाई साकार होंगी इसके साथ-साथ बहन बरजेश्वरी देवी जी इनके नाम भी पूरी भारतिया संस्कृत निष्ट प्रंपरागत नाम है बहन पर पतंजली योग पीठ में इनका हम अभिवानन करते हैं और नोर्थिस्ट में जहां ये माना जाता है कि सेवा के काम करना कई बार बहुत मुश्किल समझा जाता है भाशा के स्तर पर क्योंकि पूरे नोर्थिस्ट में अलग-अलग जन जातियां रहती हैं उनकी भाशा पुझ्य स्वामी जी महाराज जो समवेदनाएं देते हैं उनके भावों को समझते हैं और स्वामी जी महाराज ने अब जो राष्ट सेवा का बीड़ा उठाया है उसको लेकर मनी पूर पूरी तरह से संकल्पित है कि जैसे भारत के दूसरे हिस्सों में योग की क्रांती च जाकर सेवा करने का काम हमारे भाई शाम शंकर रायजी ने किया है जो आसाम से हैं आसाम से ये लगव्ड आट- tes बार मनी पूर गए हैं क्योंकि जब किसी काम को शुरू करते हैं तो शुरू में बहुत कठीनाई आती हैं मनी पूर में भी पिछले कुछ वर्षों में नॉ की वज़े से ये लगता था कि काम करने में दिक्कत आएगी लेकिन भाई शाम शंकर जी ने बार-बार वहां पर जाकर इस कारे को पूरी तने से सुचारू रूप से आगे बढ़ाया है तो भाई शाम शंकर जी का भी हम अभिनंदन करते हैं और मैं दो-दो मिनट के लिए भा स्वामी जी माराज के बारे में पतंजली योग पीठ के बारे में किस प्रकार के विचार रखते हैं और ये लगबग दोसों की जो संख्या में बहने और भाई आए हुए हैं ये मणिपूर से चार-चार दिन चल कर आए हैं सामान ने भारत का वेक्ति दिली में रहने वाला वेक्ति पूरी उम्र इतनी दूर नहीं जा सकता और ये भाई इन में से कुछ भाई तो ऐसे हैं जो छे महिने पहले भी आए थे अभी छे महिने के अंदर दुबारा आए हैं अन्दमान निकोबार से यहां पर भाई आए हैं मेगाले से अरुनाचल प्रदेश से सिक्किम से तिरपुरा से मिजोरम से यहां पर भाई पहुंचे हैं तो भारत स्वाविमान का संगठन जो मात्र पांच वर्ष की जिसकी अवस्था है उसमें बहुत पूरे भारत को उन्होंने एक सुत्र में जोड़ा है तो सबसे पहले मैं भाई शाम शंकर जी को आमंत्रित करता भाई शाम शंकर जी मनिपुर के बारे में अपने विचार रहा है